अरवाई होगा लीगल एक्सना भेजवार हैं डरवार हैं उसको गाउं की महिला है अनपढ़ है कह रही है खुद को क्या अनपढ़ है हमको जो मुह में आया है बोल दिये वो एक सचिन कोई नहीं कहा पूरे मीना समाज को और हमारे देश के जितने पतले दूबले पती हैं कम जोर हैं पतले दूबले कहेंगे थिन कहेंगे स्माट कहेंगे छरहरे कहेंगे जो भी इस तरह के पती हैं उनका अपमान हुआ उनका घोर अपमान हुआ ऐसी अमर्यादित भाशा, संबेदन हीन, अशलील, गैर कानूनी शब्दों का इस्तिमाल किया गया, असन सदी भाशा का इस्तिमाल किया गया, एक दिन बोल दे तो कोई बात नहीं, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, लगातार कई दिन तक एक प्रोफेशन बनाके, प्रोफेशन बनाके लगातार उ उसका तला क मतलब हद्द आप्वार्व, यह का पूर्फ किसी को अच्छा नहीं लगता है तो Pues को जिए बच लड़के को मसलोंसों कै फ्य्क दोगे मार दोगे उड़ जाएगा पता ही नहीं चलेगा सीमा और सच्चिन को लेकर के लगतार तमाम तरह की खबरे आ रहे हैं इसे बीच सीमा और सच्चिन के कहानी के बीच में जब मीडिया वाली लगतार अब पूरा जा रहे थे तो उस वक्त एक महिला का वीडियो पूर देश ने देखा और द्रसल वा एक मीम्स की तोर पर उसे वारल भी किया गया महिला के अगेंस में लगातर ताबर तुर करवाई करवा रहे हैं डरा रहे हैं आपको सीमा महिला नहीं दिखती हैं सीमा के बच्चे नहीं दिखते हैं सीमा की बेटियां नहीं दिखती हैं वो महिला नहीं है उसके लिए ऐसा कहा गया एक प्लान बे में हर जगह किया गया नहीं आप decide करेंगे बहाँ बैठके कि सीमा के बच्चे किस से पैदा हो रहे हैं सचिन कर पा रहा है नहीं कर पा रहा है आप उसका पुरुशत्त कर सके आप potency test कर रहे हैं आप उसके sperm को test करके लाए हैं आपने चेक किया है कि उसमें परशुद तो नहीं है वो नहीं कर सकता pregnancy is importance या आप यह कहना चाहते हैं ऐसा नहीं है हमारे देश में कितने लोग पतले दूबले हैं हलके फुलके हैं डाक्टर कहते हैं सौ रोगों की दवा हलका होना शरीर बज़न अधिक सौ रोग आपको आ जाएंगे कोई थिन स्लिम स्मार्ट कहलाना पसंद करता है कोई जिम जाता है कोई योगा जाता है कोई एक्सरसाइज करता है कोई पार्क में जाता है कोई साइकलिंग करता है कोई स्विमिंग करता है सब अपने अपने तरह से हलके बजन करने के लिए लगते हैं पतला हो ना हलका हो ना तो उसमें जिंगुर कहा सोचाए है का भासा है सर जब किसी को अच्छा नी ही लगता है तो वह टोन मारा जाता है कटी हुई पूँच बाली कुटिया हो जाती है वो उसको मसल दोगे आप किसी बच्चे लड़के को मसल दोगे मसल के फैक दोगे मार दोगे उड़ जाएगा पता ही नहीं चलेगा गलती होगी नहीं इसलिए वो कह रही है फासी होगी नहीं लेकिन लोग इस देश के जान गए है कि ऐसी महिलाएं कैसे समाज को बाटने का काम करती है कैसे समाज को बरबाद करने का काम करती है कैसे पुरुषों के लिए गलत भाव गलत विचारधारा और इस तरह की भावना रखती है इस देश के लोग जान गए, लोग समझ गए इसलिए कूंकि पूरुष आयोग है नहीं, पूरुष हल्पलाईन है नहीं, जानवर से बहन बेटी की तुलना की जा रही है हम नवरात्रे में करन्या पूजन करते हैं लोगों को परेशानी इससे नहीं है लोगों को परिशानी इससे है कि 13 अगस्त को सीमा ने रभुपुरा में मेरा गाउं मेरा देश के तहट मेरा गाउं मेरा देश मेरी माटी के तहट पौधार उपन क्यों किया तुलसी का पौधा क्यों लगाया सीमा को इस बाद से परशानी है कि हर घर तिरंगा घर घर तिरंगा क्यों लहराया गया इस सब बाद से परशानी राष्ट धज तिरंगा हर घर तिरंगा घर घर तिरंगा क्यों लहराया गया ये सब जो चीजें हैं ये important हैं जिसकी बज़े से ऐसा हो रहा है जो की गलत है नहीं होना चाहिए था भार की जै करना अपराद है तो सीमा ने किया है अगर बंदे मात्रम गाना राष्ट गान गाना घर घर तिरंगा हर घर तिरंगा के तहत हिंदुस्तान जिन्दाबाद कहना अपराद है सीमा ने किया है बच्चों ने किया है अगर जिन्द चौधा अगस्त को बिभाजन की बिभीशी का सुचिया जो हमारी बिभाजन की बिभीशी का चौधा अगस्त को मनाई जाती है उसमें क्या है हमारे दस लाख लोगों की हत्या हुई थी चौधा अगस्त को दस लाख लोगों की हत्या हुई थी चौधा अगस्त जो इधर आ र से जो बिभीशन की बिभाजन की बिभीशी का मनाना गलत है नेता जी सुभाश चन्रबोश चन्रशिखार आजाद राम प्रशाद बिस्मिल रोशें सिंग अश्वाक उल्ला का जनम दिन मनाना गलत है तो गलत किया है कौन खह सकता है मसीता सावित्री गारगी अपाला ही है रहरा है अपने माता पिता बच्चों के साथ रहरा लेकिन उस पर आएसी आरुप लगाना गरीब है सूखा है यह ऐसे दिख था लोग है या बिकलांग है या handicap है या दिबांग है या किसी मर्श से प्रेद है अब थाइराड वाले का बढ़ जाता है क्या करोगे आप अब उसे तो रहने का दिकार ही नहीं आपके साब से सूखा रोग वाले कंकड हो जाता है भिलकुल अड़ी अड़ी रह जाती तो आप न कुछी बिश्यों को की सेंडल पहन लेती है जिन पुरुषों की हाइट अपनी पत्नी के तुलनाम कम है वो हाई हिल के जूटे पहन लेते हैं जिनकी ज्यादा हाइट है अपने पत्नी के तुलनाम वो स्लीपर पतले एक दम पहन लेते हैं जूटे वाली दुकान पर सब तरह की मिलते हैं अब कोई अपनी पतनी को अधिक गोरी करना चाहता है ब्यूटी पार्लर भेजता है सजाता है समारता जैसी उसकी छमता जैसी उसकी भावना जैसको यह अपने पती के लिए करती है उसे जिम भेशती है उसकी फीस देती है खिलाती है पिलाती है पॉश्टिक्ता देती है मजबूती देती तो पती पतनी के मिनिजी माबला है मिया बीबी राजी तो क्या करेंगे काजी साब सी बाती है और मैंने इसलिए इस सारी चीज को देख के अपने पेज से समझ के कि लोगों ने क्या कहा डॉक्टर एपी सिंग लोयर पेज पर लोग क्या कह रहे है मैंने उसके हिसाब से कारवाई की सीमा सचिंजी मीना ने जैसा कहा वो किया और जैसा हमारे देश के मीना समाच जो पूरी दुनिया में फैला हुआ है आज हमारा देश गरीब दलिश शोशित पीडित मजदूर मजलूम गाउं गली गलियारे का वेक्ति आग घेंगे भारत माता की जय होगी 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 हिंदुस्तान जिंदावात था है और रहेगा ये तो आप दिमाग से निकाल दीजिए यह वो नहीं होगा वो तो होगा और सीमा भारत में आई है, हिंदुस्तान में आई है, राष्ट धच को लेकर आई है, राष्ट धच के साथ जियेगी भी, राष्ट धच के साथ मरेगे भी, राष्ट धच से उसे कोई अलग नहीं कर सकता, भारत माता से कोई अलग नहीं कर सकता, हिंदुस्तान से कोई अलग हमारे देश के लोगों के आदत है। डोली आती है। तो अर्थी जाती है। ये परमपरा निभाएंगी। हमारे जैसे और बहन बेटिया निभाती है। कुछ लोग राश्री से भटक जाती हैं, कुछ के सामने कई परसित्यां लग जाती हैं, लेकिन सीमा उस सारी बात को निभाएगी और पूर्टा के साथ निभाएगी और किसी महिला पुरुष की तुलना जानवरों से नहीं करनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, सब का मान ह मान है, सब का अधर है, सब का भाव है, सब की भंगिमा है, उसी आधर पर कारवाई होनी चाहिए. लेस भाटी पर जो आपने लीगल एक्सेन लिया है आखिरकार उसमें क्या सजा का परवधान है कि इस तरह के कठनाईयों का सामना करना पड़ा सकता है क्योंकि आप वो भी अपील कर रही है कि अगर हमें जो चाहते हैं वो मेरे लिए केस लड़ जाए मुझे बचाए इस तरह केस लड़ने के बाली बात नहीं है भी अभी तुनको सोचना है उनको समझना है उनको सोचने समझने का टाइम दिया गया है कि वो सोचें समझें गौर करें इस पर बात करें विचार करें कि गलत किया है तो इसको गलत माल लें कोई इस बात को सही नहीं मानेगा कोई नहीं क के लिए ऐसा कहना दूसरे के लिए बोलना बिल्कुल गलत है असनसदिय भाषा का प्रियोग करना अपमान जनक भाषा का प्रियोग करना राहुल गांधी ने किया था ना मोधी गलत हो गया, तो कहें दो पॉब्लिकली, गलत हो गया, हमसे ऐसी भावना नहीं थी, हो तो कहीं रही है, जो एक बार मेडियावल आया, मेरे मुंपे माइक लगाया, मुझे समझ में नहीं कैपना, मुँण हमसे निकल गया, लेकिन जब आज तक चैनल पर चल रहा था उसमें ये जब बार-बार उनसे कहा जा रहा था रिपीट करने के लिए वह वर तो वर रिपीट नहीं कर रहे थी तो कहीं नहीं डर तो है उनको हाँ तो अब नहीं रिपीट कर रहे है तो अच्छी बात है बदलावाए अगर ये मितलेस भाटी और जो गीता भाटी है वह माफी मांग ले तो क्या डॉक्टर एपी सिंग माप कर दें बिल्कुल माफी मापने से बाले से बड़ा कोई नहीं होता है माफी बड़ा गलती हुई है उन्हें गलती के एसास हुआ है माफ कर ले हैं कोई आपति नहीं